Hello class, today we will do chapter 4 globes and maps. तो सबसे पहले हम देखते हैं globe. This is a globe. देखो ये है ग्लोब जो कि प्रेजेंटेशन है हमारी अर्थ का। ये देखो ये रिप्रेजेंट करती है हमारी अर्थ को। ये देखिए this is globe and this is a map. देखो जो फ्लैट सरफेस पर है ये है हमारा मैप। ओके, तो हम किसके बारे में पढ़ेंगे? हम पढ़ेंगे ग्लोब के बारे में और मैप के बारे में। Okay, When we look ahead or around us, we can see the earth only till the horizon. When we are in a flight and look down from its window, we can see a much larger part of the earth. But even then, we cannot see the entire earth. तो हम अर्थ को पूरा एक बार में नहीं देख सकते हैं। ओके, अगर आप फ्लाइट में भी बैठे हो तो भी आपको एक बड़ा हिस्सा अर्थ का दिखेगा, पर पूरा हिस्सा अर्थ का सरफेस नहीं दिखेगा। Even the photographs of the earth taken from the satellites cannot capture the whole face of the earth. Even आपने अगर फोटो भी लोगे, जैसे आपने फोटो लिया, समझ लो ये हमारी अर्थ है, ये हमारी अर्थ है, आपने यहाँ से फोटो लिया तो भी आधा आएगा, आपने यहाँ से लिया फोटो तो भी आधा आएगा, यहाँ से लिया तो भी एक हिस्सा आएगा। फोटोग्राफ में भी आपको पूरा हिस्सा अर्थ का नज़र नहीं आ सकता है। This is because our earth is very big and spherical in shape. ऐसा इसलिए है क्योंकि जो हमारी अर्थ है वो बिग, बड़ी है और स्फेरिकल यानी कि गोल है। This makes it difficult to study the whole earth at one go. To overcome this difficulty we use a globe. तो पूरी अर्थ को एक बार में पढ़ पाना थोड़ा सा टफ है, इसीलिए हम पढ़ते हैं, स्टडी करते हैं अर्थ को ग्लोब की हेल्प से। लुक, देख रहे हो आप, एक ही बार में हम पूरी अर्थ को देख सकते हैं। देखिए ज़रा, है ना, ये देखो हम पूरी अर्थ को स्टडी कर सकते हैं ना इस ग्लोब की हेल्प से। Globe. A globe is a three dimensional human made model of the earth. It is the most accurate representation of the earth as it shows us the exact shape of the earth. तो देखो हमारी जो अर्थ है उसका भी शेप बिल्कुल ऐसा ही है जैसा कि ये ग्लोब हमें नजर आ रहा है। थोड़ी सी झुकी हुई है ये अपने एक्सिस पर, और देखो स्फेरिकल है, शेप में कैसी है, स्फेरिकल है, गोल है, स्फेरिकल, स्लाइटली फ्लैटन्ड।
एट द पोल्स, पोल से थोड़ी सी फ्लैट है, देखो पोल से थोड़ी सी आपको फ्लैट नज़र आएगी। ये देखो यहाँ पे देखो आप फ्लैट पर आपको जो पोल्स है वहाँ पर थोड़ा सा फ्लैट सरफेस नज़र आएगा। जबकि bulging at the equator, equator से कैसी है, थोड़ी सी मोटी है। ये देखो इक्वेटर से मोटी ताज़ी सी है ना हमारी earth. It help us examine और study the earth. For example, through it we can easily understand the rotation of the earth on its axis and the occurrence of day and night. पिछले चैप्टर में हमने ग्लोब की ही हेल्प से स्टडी किया था कि किस तरीके से रोटेशन होता है, रेवोल्यूशन होता है, कैसे क्लाइमेट चेंज होता है और किस तरीके से आपके डे और नाइट होते हैं। It also shows latitudes, longitudes, continents, oceans, different physical features and location of places. तो देखो जो ग्लोब है ये आपको बहुत कुछ रिप्रेजेंट करता है, देखो तो बहुत कुछ दिखाता है। जो ब्लू पार्ट है वो आपका वाटर बॉडीज़ है, जो आपके ये कलरफुल पार्ट है ये आपके कॉन्टिनेंट्स हैं, कॉन्टिनेंट्स के अंदर कंट्रीज आपको नज़र आएंगी, है ना। इसके अलावा देखो आपको लॉन्गिट्यूड जो हमने पिछली क्लास में पढ़े थे ना, लंबी वाली, वाली लाइन है लॉन्गिट्यूड्स, लेटी वाली लाइन है लैटिट्यूड्स। देखो इक्वेटर भी आपको ये कलरफुल सी नज़र आएगी। तो ग्लोब में हम इतनी सारी चीज़ें देखो स्टडी कर सकते हैं। Moreover, it is bulky and inconvenient. However, there are certain disadvantages of a globe. पर ऐसा नहीं है कि बिल्कुल फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, कुछ डिसएडवांटेज भी हैं ग्लोब की। It does not provide detailed information about the physical features, location of small towns, etcetera. तो देखो जैसे कि अगर मैं बात करूँ हमारे अर्थ की, तो चलिए हम अर्थ को ढूंढ, अर्थ, अर्थ की, और अर्थ पर अगर मैं बात करूँ हमारे इंडिया की, तो देखो मैंने इंडिया तो ढूंढ लिया, पर इंडिया के जो स्टेट्स हैं, कैपिटल्स हैं, उनको प्रॉपर नहीं दिखा रहा है, ये सिर्फ नाम दिखा रहा है, ये बिल्कुल नहीं बता रहा है कि वहाँ के फिजिकल फीचर्स कैसे हैं। सिर्फ आपको इंडिया का मैप ही तो नज़र आ रहा है इसमें, देखिए, और मेन मेन सिटीज़ नज़र आएंगी, मेन मेन आपको स्टेट्स नज़र आएंगी। इसके अलावा आपको ज़्यादा कुछ डिटेल में नहीं दिया हुआ है। Moreover, it is bulky and inconvenient to carry. अब मुझे बताइए, इतना बड़ा ग्लोब अगर मैं आपको डेली बोलूँ स्कूल लाने के लिए तो दिक्कत होगी ना आपको? बिल्कुल दिक्कत होगी। इतना बड़ा ग्लोब आप डेली कैरी करोगे अपने साथ तो आपको बिल्कुल दिक्कत होगी। But these disadvantages are taken care of in maps. पर आपकी ये जो डिसएडवांटेजेस हैं इनको ख़त्म करने की कोशिश की गई मैप्स में। तो जब हम मैप्स पढ़ेंगे अभी तब हम देखेंगे कि मैप्स में हमारी इन असुविधाओं को कैसे सुविधाओं में बदला गया। अब हम बात करेंगे मैप्स की। तो देखिए ज़रा, मैप, जब हम किसी फ्लैट सरफेस पे रिप्रेजेंट करते हैं अर्थ के पार्ट्स को तो हम उसे बोलते हैं मैप्स। जैसे कि ये है आपका वर्ल्ड फिजिकल, ये क्या है आपका वर्ल्ड फिजिकल, इसमें आपको कॉन्टिनेंट्स शो किए गए हैं। ओके, इसी तरीके से आप इंडिया का मैप देखते हो, एक होता है पॉलिटिकल जिसमें बीच बीच में देखा लाइंस बनी रहती हैं, वो पॉलिटिकल होता है जिससे हम प्रॉपर स्टेट्स की जो बाउंड्रीज हैं वो शो कर पाए। इसके अलावा एक आपने फिजिकल देखा होगा जो बीच से पूरा ब्लैंक होता है, सिर्फ ऊपर ऊपर की आउटलाइन होती है मैप की। तो मैप के बारे में हम आगे पढ़ेंगे। A map is a representation of the earth surface or a part of the earth's surface drawn on a flat surface according to a given scale. तो फ्लैट सरफेस पे जब हम अर्थ के सरफेस को ड्रॉ करते हैं, बिल्कुल फ्लैट सरफेस पे, देखो ये बिल्कुल फ्लैट सरफेस है ना मैप, देखिए जब इस पर हम रिप्रेजेंट करते हैं अर्थ के पार्ट्स को, अर्थ के सरफेस को, तो उसको हम बोलते हैं map. Maps provide detailed information about small and big areas, water bodies, landforms and other features of the earth. तो देखो जैसा कि हम जब ग्लोब में पढ़ रहे थे तो हमें इंडिया का सिर्फ देखो मैप नज़र आ रहा है और मेन मेन सिटीज़ और स्टेट्स इसमें पॉइंट आउट की गई थी। पर जब हम एक मैप ड्रॉ करते हैं या मैप में हम लोकेट करते हैं तो उसमें हम फिजिकल फीचर्स भी बता सकते हैं, मिट्टी कैसी है किसी एरिया की वो भी बता सकते हैं, जैसा कि हमने पिछले चैप्टर्स में किया भी है। इसके अलावा आ, हम ये भी बता सकते हैं कि जो अलग-अलग जो आपकी स्टेट्स हैं वो स्टेट्स हैं, कैपिटल्स हैं, ठीक है, तो आप उसमें काफ़ी कुछ रिप्रेजेंट कर सकते हो, डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन आप दे सकते हो किसी भी पर्टिकुलर एरिया के बारे में। It is convenient to carry and can be folded up और रोल्ड। तो देखो इसको बिल्कुल आसान है कैरी करना। अगर मैं आपसे बोलूँगी ना कि आप ट्वेंटी मैप्स ले आइए तो आपके लिए ट्वेंटी मैप्स लाना भी बहुत आसान होगा। आप इसको आराम से फोल्ड कर सकते हो, अपनी नोटबुक में पेस्ट कर सकते हो, है ना, इजी टू कैरी। इसको आप आराम से स्कूल में कैरी कर सकते हैं। The art of making maps is called cartography. इसको अंडरलाइन करिएगा, जो मैप ड्रॉ करते हैं, ये जो जितने भी मैप्स वगैरह ड्रॉ करते हैं इनको बोलते हैं कार्टोग्राफर और इस आर्ट को बोलते हैं cartography. The people who make maps are called cartographers. A book of maps is called an atlas. इसके अलावा आप सब लोगों के पास एटलस होगी, ऐसी बुक जिसमें बहुत सारे मैप्स होते हैं एक ही जगह पर, एक ही बुक में, उस बुक को हम बोलते हैं atlas. The first book of maps और an atlas was published by Mercator और Horst. The cover page of the atlas carried the picture of the Greek mythological giant named Atlas holding the earth. तो एटलस की जो एक बड़ी ही ट्रेडिशनल सी बुक है ना, उसको देखिएगा, उसमें एक ऐसे एक जाइंट एक, एक स्ट्रक्चर सा बना होगा और उसके ना कंधे पे ऐसे करके ना अर्थ रखी होगी। तो वो एक्चुअली बहुत ही ग्रीक ग्रीक माइथोलॉजिकल गॉड को रिप्रेजेंटेशन किया जाता है उसमें, फ्रंट पेज पे, उसके फ्रंट पेज पे। That is how a book of maps come to be known as an atlas. इसलिए जो मैप की बुक थी उसका नाम क्या पड़ गया, atlas. Now classification of maps. Maps can be classified as physical, political and thematic. तो सबसे पहले हम बात करते हैं फिजिकल मैप्स की। Show features and landforms such as mountains, plains, deserts, plateaus, rivers, forest and water bodies. तो देखो हमने ऐसा मैप किया भी है सोशल में फिल, जिस मैप में हम माउंटेन शो करते हैं, प्लेन्स शो करते हैं, डेजर्ट शो करते हैं कि डेजर्ट कहाँ कहाँ पर है, इसके अलावा रिवर या वाटर बॉडीज़ को लोकेट करते हैं। ऐसे मैप को हम बोलते हैं फिजिकल मैप। जैसे कि ये देखो आपको ये मैप दे रखा है, इसमें देखो ब्लू कलर आपका क्या दिखा रहा है, वाटर बॉडी, ग्रीन कलर शायद फॉरेस्ट एरिया दिखा रहा होगा। अ, देखो इसमें ये मुझे दिख नहीं रहा है, ये अलग-अलग कलर का हर जगह अलग-अलग रिप्रेजेंटेशन होता है। और देखो कुछ येलो कलर दिखा रहा है, कुछ डार्क येलो कलर दिखा रहा है, कुछ रेड पोर्शंस भी हैं इसमें। आपका ये प्रॉपर ना स्केल, अगर ये विजिबल होता तो हमें पता होती कि किस कलर का क्या मतलब है, पर ये विजिबल नहीं है इसलिए हम आइडिया नहीं लगा सकते। Now political maps show political units such as states, towns, cities and village, villages within the country. It also shows different countries and states of the world. तो देखो ये आपका हो गया पॉलिटिकल मैप जिसमें बाउंड्रीज प्रॉपर पता चलती हैं। देखो इसमें बाउंड्रीज पता नहीं चल रही थी, कौन सी स्टेट कितनी बड़ी है, कहाँ तक कौन सी स्टेट फैली हुई है, है ना, कौन सी क्या है, ये एरिया बिल्कुल नहीं पता चल रहा था, पर देखो इसमें पता चल रहा है। देखो ये आपका ये वाला है जो पूरा एरिया, ये हो गया आपका साउथ ऑस्ट्रेलिया, ये वाला हो गया वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया, ओके, ये हो गया नॉर्दर्न टेरिटरी हो गई है आपकी, है ना। इस तरीके से जिसमें बाउंड्रीज अलग-अलग होती हैं इसको बोलते हैं हम पॉलिटिकल मैप। अब हम बात करते हैं थीमेटिक मैप्स की। It give specific information pertaining to a place. Thematic maps में शो रेनफॉल, इंडस्ट्रीज, रोड्स। देखो ये तो बहुत ही भरा पूरा सा मैप लग रहा है। देखो इसके अंदर ये आपको रोड भी शो कर रहे हैं, पॉपुलेशन भी बता रहे हैं, माइनिंग कहाँ कहाँ हो सकती है किस एरिया में ये भी बता रहे हैं। तो थीमेटिक मैप्स के अंदर आप बहुत कुछ शो कर सकते हो। ये बे, बेस होता है थीम का, यानी थीम आपने ले ली रोड्स, आपको रोड्स रिप्रेजेंट करनी है तो आप पूरा रोड्स बता सकते हो कि किस स्टेट से कौन सी रोड निकल रही है, कौन, कौन सा नेशनल हाईवे है, कौन सा स्टेट हाईवे है। ओके, तो इस तरीके से जो मैप होते हैं ये होते हैं आपके thematic map. Now components of a map. आप बोलोगे मैम कंपोनेंट्स मतलब, देखो इस मैप के अंदर, इस मैप के अंदर आपको बहुत कुछ नज़र आ रहा होगा। जैसे कि आपको एक मैंने ये आपको सर्कल करके दिखाया हुआ है, ये आपको नज़र आ रहा होगा, देखो ये नज़र आ रहा है, ये लिखा हुआ नज़र आ रहा है। तो ये होते हैं एक्चुअली कंपोनेंट्स। इवन जो कलर भी हम फिल करते हैं ना, that is also the component of a map. तो ऐसे कंपोनेंट्स, ऐसी चीज़ें जो मैप को और ज़्यादा इंफॉर्मेटिव बना देती हैं, जो जानकारी देती है कि आप मैप में क्या देख रहे हो और किस चीज़ का क्या मतलब है। ओके भाई, अगर आपने ग्रीन कलर फिल किया तो ग्रीन कलर का क्या मतलब है, अगर आपने ब्लू कलर फिल किया है तो ब्लू कलर का क्या मतलब है। तो ऐसी चीज़ें जो बताते हैं उनको बोलते हैं हम कंपोनेंट्स ऑफ अ मैप। और कंपोनेंट्स की ही हेल्प से हम मैप्स को अच्छे से समझ पाते हैं। Maps are drawn to provide us with accurate information of various aspects of our earth. In order to be accurate, maps need to have a few essential components that will make our study meaningful. तो भाई हम मैप ड्रॉ कर सकते हैं, पर उसको और ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव बनाने के लिए हमें ये कंपोनेंट्स यूज़ करने होते हैं, जिससे कि जो हमारी स्टडी है मैप की वो और भी ज़्यादा मीनिंगफुल हो पाए, फ़ायदा हो पाए हमें ज़्यादा से ज़्यादा मैप को स्टडी करने का। The essential components of a map are as follows. First is title. Every map is drawn for a purpose. तो ऐसा नहीं है कि आपने सीधा मैप लेके कलर फिल करना शुरू कर दिया। भैया आप ग्रीन कलर अगर फिल कर रहे हो तो आप प्लेन्स दिखा रहे होगे, आप प्लांट्स दिखा रहे होगे, आप कुछ ना कुछ शो करना चाह रहे होंगे। तो कुछ ना कुछ पर्पज़ होता है, कुछ ना कुछ मतलब होता है अगर आप मैप बना रहे हो तो। The title of a map indicates its purpose. और जो उसका टाइटल होता है वो बताता है कि पर्पज़ क्या है इस मैप को ड्रॉ करने का। It tells us what kind of information is being provided in the map. For example, a map showing the physical features of India may be titled as Physical Features of India. तो देखो जैसे कि अगर फिजिकल फीचर्स दिखा रहा है तो आप देखना, देखो फिजिकल फीचर्स अगर ये आपको दिखाएगा तो इस तरीके से वर्ल्ड फिजिकल, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ना वर्ल्ड फिजिकल, ठीक है, आपको इस तरीके से शो करेगा, है ना। तो जितना भी आपका मैप का शो करने का रीज़न होगा वो आपको ज़रूर ऊपर लिखा हुआ होगा। नाउ स्केल, अब हम बात करते हैं स्केल की। We cannot show places on maps in their actual sizes. देखो हम एक्चुअल साइज तो दिखा नहीं सकते, जितना बड़ा कॉन्टिनेंट है इतना बड़ा मैप तो हम नहीं बना सकते। This is because the places are huge while the maps are very small, क्योंकि हमारा मैप छोटा सा है। देखो अब जैसे इसमें अफ्रीका है तो क्या अफ्रीका सिर्फ इतना ही बड़ा है? नहीं भाई, अफ्रीका बहुत बड़ा है, पर <coughs> सॉरी, पर अफ्रीका हम इतना बड़ा, जितना बड़ा है वो उतना तो शो नहीं कर सकते इस छोटे से पेपर के ऊपर, है ना। Therefore we use a scale which is the, uh, sorry, Therefore, we use a scale, which is the ratio between the distance on the map and the actual distance on the Earth's surface. For example, जैसे कि अगर मैंने आपको बताया कि 50 किलोमीटर है, यानी कि यहाँ से यहाँ की दूरी 50 किलोमीटर है, 50 किलोमीटर है, मैं मान लेती हूँ यहाँ से यहाँ की दूरी 50 किलोमीटर है, तो मैं बोलूँगी इतना जो इतना जो डिस्टेंस है ना ये वन सेंटीमीटर है, तो वन सेंटीमीटर का मतलब क्या हो जाएगा 50 किलोमीटर, टू सेंटीमीटर का मतलब 100 किलोमीटर्स। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। भाई 100 किलोमीटर हम पेज पर नहीं दिखा सकते, छोटे से पेज पर, है ना, पर हम one centimetre two centimetre show कर सकते हैं। Now a scale is represented in the following three ways. किस तरीके से हम कर सकते हैं, चलिए देखते हैं इन तीन वेज को। तो स्केल भी हम दो टाइप से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, by a verbal statement. In a verbal statement the scale is given in words. For example one centimetre is to five hundred kilometre और वन सेंटीमीटर। देखो आपने कई बार मैप्स में लिखा हुआ देखा होगा कि one centimetre, two centimetre, zero point five centimetre is equal to this much kilometre. देखो जैसे इसमें लिखा हुआ है ना कि one centimetre is equal to five hundred kilometre. देखिए मैं आपको हाईलाइट करके दिखाती हूँ। देखो one centimetre is equal to five hundred kilometre. तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो एक सेंटीमीटर का आपका जो उसमें मेज़र करके दिखाएँगे वो मतलब होगा 500 किलोमीटर। तो one centimetre 500 kilometre, two centimetre thousand kilometre. तो इस तरीके से आप स्केल से डिस्टेंस का अंदाज़ा लगा सकते हैं। Now by a fractional और ratio scale, this type of scale is also a representative fraction. तो देखिए ये आपका इस तरीके से लिखा होता है। Representative fraction is equal to map distance upon ground distance. The ratio between the map distance and the ground distance is represented as a numeric fraction where the numerator is the map distance. देखो न्यूमरेटर आपको पता है ना, न्यूमरेटर इज जो ऊपर वाली वैल्यू होती है फ्रैक्शन में, और डिनोमिनेटर इज जो नीचे वाली वैल्यू होती है। तो इसमें न्यूमरेटर में होता है आपका मैप डिस्टेंस और डिनोमिनेटर में होता है ground distance. In the scale the numerator is always one. अब बात करते हैं ग्राफिक और लीनियर स्केल की। तो देखिए लीनियर स्केल कुछ इस टाइप से बना होता है, मैप्स में आपने देखा होगा बना हुआ, ये देखिएगा। अगर आपको फिर भी ऐसे स्केल्स ना मिले हों अब तक तो अपने आपके पास एटलेस होगी, एटलेस को देखिएगा, उसमें मैप्स में आपको ज़रूर दिखेंगे ऐसे। तो देखिए इस टाइप से होता है, ये देख रहे हैं proportional distance. In this type of a scale a line with equal division is marked on the map. तो देखिए इसमें इक्वल डिवीजन्स है ना, देखो ये वाला बराबर है, ये बराबर है, ये मतलब ये देखो सेम है। Each unit represents an actual ground measurement. On a graphic scale, one unit of the scale is further divided into subunits. All the maps are not of the same scale. For example, map A, तो देखिए इसमें मैप ए कहाँ पर है, तो इसमें मैप ए जैसे आपको कोई भी दिया हुआ है तो मैप ए में आपको दिया हुआ है one centimetre is equal to hundred kilometre. और जबकि दूसरे ही मैप में देखिए, दूसरे ही मैप में आपको क्या दिया हुआ है कि one centimetre is equal to five hundred kilometre. In such a map detailed features can not be shown. Maps like these are called small scale maps. इसमें हम पूरी डिटेल नहीं दे सकते हैं, पूरी डिटेल नहीं दे सकते हैं, इसलिए हम इसको बोलते हैं small scale maps. In map A, 1 centimeter represents only 100 kilometer. Many more features can be shown on such maps. Such maps are called large scale maps. जबकि जो ऐसे स्केल होते हैं, ऐसे मैप्स होते हैं जिनमें जो स्केल होता है 1 centimetre is equal to 100 kilometre, छोटा है, तो इसमें हम अच्छे से सारी चीज़ों को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इसलिए इनको बोलते हैं large scale maps. Now conventional symbols. देखो आपने मैप में ना बहुत सारे सिम्बल्स भी बने हुए देखे होंगे। आपने देखा होगा क्रॉसिंग, रेलवे क्रॉसिंग का बना रहता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे सिम्बल्स होते हैं, स्कूल का सिंबल, हॉस्पिटल का, लेक्स का, इवन वाटर बॉडीज़ का, ठीक है। जैसे कि अब आप इसको देखो, ये हालांकि ग्लोब है पर देखो इस टाइप से होता है। जैसे देखो ये दिए हुए हैं ना आपके पास, देखो सिंबल्स कितने सारे दिए हुए हैं, ओके, ब्लू कलर, और उसके अलावा बहुत सारी चीज़ें भी बनी हुई हैं। देखो डॉल्फिन बनी हुई है, है ना। तो इस टाइप से जो रिप्रेजेंटेशन होते हैं इनको बोलते हैं हम conventional symbols. Maps show political divisions, relief features, population, mountains, rivers, lakes, hospitals, schools, places of worship, airports, railway stations and many more such features. It is not possible to draw the actual shape and size of these features on a map. Therefore, some symbols are used on the map to represent these features. अब देखो ये वाले आपके कुछ सिंबल्स आपको दे रखे हैं, देखो <clears throat> जैसे कि देखो मोटी मोटी लाइन हो तो इसका मतलब बाउंड्री है, इंटरनेशनल बाउंड्री है, ओके। आ, ये देखो ये डॉटेड टाइप का दे रखा हो, ऐसे लाइन फिर डॉट, लाइन फिर डॉट, ये आपकी स्टेट बाउंड्री हो गई। और ये पतली सी लाइन और डॉट मतलब ये हो गई आपकी डिस्ट्रिक्ट। उसके बाद देखो मेटल रोड्स इस टाइप से बनी होंगी, अनमेटल रोड इस टाइप से आपको दिखाया गया होगा। ब्रिज का सिंबल ये है। अगर आपको कहीं ये सिंबल नज़र आए तो समझ लो यहाँ पर चर्च है। अगर आपको यहाँ टी ओ लिखा है तो आप समझ लेना यहाँ पर टेलीग्राफ ऑफिस है। अगर आपको ये ऐसे बना नज़र आए लाइन और उसके ऊपर इस टाइप की, अ, क्रॉस की हुई लाइंस, तो आप मत समझ जाना कि यहाँ पर रेलवे को शो किया जा रहा है। तो ये होते हैं सिंबल्स और उनके मतलब। ये आपको ड्रॉ करना है अपनी नोटबुक में फर्स्ट पेज पर, जहाँ पर आप इस चैप्टर की शुरुआत करेंगे।
Now directions, directions के बिना तो हम मैप में कुछ भी लोकेट नहीं कर सकते हैं। डायरेक्शंस पता है ना आपको, north, south, east, west. Directions are very important on a map. They help locate places. There are four main directions. तो कौन से होते हैं आपके directions? North, south, east and west. They are called cardinal directions. इनको हम क्या बोलते हैं? कार्डिनल डायरेक्शंस बोलते हैं। Between the cardinal directions there are some more directions such as north east, north west. ये आपको देखिए यहाँ पे अच्छे से समझ में आएगा। देखो ये हो गया आपका नॉर्थ, ये हो गया ईस्ट, ये वेस्ट, ये साउथ। ओके, अब देखो नॉर्थ वेस्ट और नॉर्थ, तो नॉर्थ वेस्ट के बीच का डायरेक्शन क्या हो गया? नॉर्थ वेस्ट। ओके, इसी तरीके से ईस्ट और यहाँ पर हो गया आपका नॉर्थ, तो नॉर्थ और ईस्ट के बीच का क्या हो गया? नॉर्थ ईस्ट। ऐसे ही ईस्ट और साउथ का हो गया साउथ ईस्ट, और वेस्ट और साउथ के बीच की डायरेक्शन हो गई साउथ वेस्ट। ओके, तो फोर कार्डिनल डायरेक्शंस कौन से हो गए आपके? फोर कार्डिनल डायरेक्शंस हो गए नॉर्थ, वेस्ट, ईस्ट और साउथ। दूसरे जो मैंने आपको बताए वो थे आपके इंटरमीडिएट डायरेक्शंस, जो मैंने आपको बाकी के बताए, south east, south west, north west, north east, ये हो गए आपके कौन से directions? Intermediate directions. Most of the maps have a line with an arrow और the letter N. आपने देखा होगा कई मैप्स में एन बना रहता है, तो उसका मतलब होता है north. It is called the north line since the letter N denotes the north direction and the arrows points towards the geographical north. However, in some maps, the north line is not given. In such maps, consider the top of the map to be north. तो जब आपको एन लिखा हुआ ना दिया हो तो आप मानोगे कि जो मैप का ऊपर का हिस्सा है, जो आपके पास मैप का, देखो इसमें कहीं भी नॉर्थ तो नहीं लिखा है, देखो कहीं भी नॉर्थ नहीं लिखा है, तो हम मान लेंगे कि जो ऊपर वाला हिस्सा है ये है आपका नॉर्थ, नीचे वाला हो गया आपका साउथ। ओके, जब आपको ऐसा कुछ भी एन लिखा हुआ ना दिया हो तो आप इसको मानिएगा कि ऊपर वाला हिस्सा है नॉर्थ और नीचे वाला हिस्सा है आपका साउथ। Now sketch, तो देखिए स्केच, अलग-अलग घर इसमें नज़र आ रहे हैं, बीच में चौराहा नज़र आ रहा है, देखो चौराहा नज़र आ रहा है, ये रोड नज़र आ रही है। A rough drawing of an area that provides information such as directions and landmarks to show the route is known as a sketch. तो लैंडमार्क जिसमें आपको पता रहे, जहां आपको घर की लोकेशन दिखाई दे, रोड्स दिखाई दे, ऐसे रफ से डायग्राम को, रफ सी ड्राइंग को हम बोलते हैं sketch.
A sketch is drawn without a scale and it also does not have conventional symbols. It is an informal guide to help someone find a destination. तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं होता है, बस ये एक तरीका होता है जिससे लोग अपनी डायरेक्शन को फाइंड कर पाएँ, इसके अलावा अपने डेस्टिनेशन को फाइंड कर पाएँ। ओके, सिंबल्स वगैरह इसमें ज़्यादा यूज़ नहीं होते हैं। जैसे हम मैप में यूज़ करते हैं ना, सिंबल्स यूज़ करते हैं रेलवे ट्रैक के लिए, हॉस्पिटल के लिए, चर्च के लिए, इसमें हम ऐसे सिंबल्स यूज़ नहीं करते हैं। देखिए कोई सिंबल यूज़ नहीं हुआ है, सिंपल ये ड्राइंग है। Okay, now plan. A map can show detailed features of a small area such as a city, town or its part, but it fails to show too many accurate details of a very small place such as your house, school or an office. Therefore, when the accurate details of a small place need to be shown, we use a plan. तो छोटी सी जगह को ज़्यादा डिटेल में दिखाने के लिए जब हम ड्रॉ करते हैं तो उसको बोलते हैं हम plan. A plan is accurately drawn with a scale. इसको प्रॉपर स्केल से ड्रॉ किया जाता है। ये देखो, देख रहे हो, ये आपका प्लेग्राउंड है, ये ऑफिस, ये लाइब्रेरी, ये क्लासरूम, ये टेनिस कोर्ट, इसको प्रॉपर स्केल से ड्रॉ किया गया है। A plan is accurately drawn with a scale. It displays a small area in great detail, great detail. तो इसमें छोटे से एरिया को भी डिटेल में दिखाया जाता है, मतलब कि इसमें दरवाजे कहाँ होंगे, है ना। देखो इसमें तो दिखाया नहीं है, अदरवाइज इसमें होता है कि दरवाजे कहाँ होंगे, कहाँ खिड़की होगी, है ना। For example, a plan of a house shows the exact layout of the house such as the size and position of the living room, bedroom, kitchen, washroom, balcony etcetera. आप कभी घर का नक्शा बनवाना, इवन अगर आपके घर अभी बना हो तो आप पापा से पूछिएगा कि पापा नक्शा बनवाया था क्या घर का, उस नक्शे को देखिएगा, उसमें प्रॉपर होता है दीवार कितनी बड़ी होगी, दीवार की ऊंचाई क्या होगी, यहाँ पर जो दरवाज़ा निकलेगा इस कमरे में ये कितनी ऊंचाई का निकलेगा, कैसा दरवाज़ा निकलेगा, इवन दरवाज़ा कहाँ खुलेगा, अंदर खुलेगा या बाहर खुलेगा। तो इस टाइप से जो डिटेल इन्फॉर्मेशन होती है उसमें हम प्लान में शो करते हैं। It also shows the uncovered areas, height of the walls, the position of the staircase, कहाँ आपकी सीढ़ियाँ होंगी, कहाँ आपके वॉशरूम होगा, कहाँ आपका बाथरूम होगा, ये सब कुछ शो करता है प्लान में। A plan is mostly used by the architects and town planners to prepare a blueprint of a place. Now we have completed with this chapter. In the next class, we will discuss about the question answers as well as the exercise of this chapter. Till then, bye.